सामने आप ये अंगूर का गुच्छा देख पा रहे होंगे, काफ़ी अच्छे से मेरे गार्डन में लगा हुआ है। अगर जिस जिसके मुंह में पानी आ रहा होगा अंगूर का ये गुच्छा देख के तो वो आ सकता है, मेरे यहाँ खा सकता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको अंगूर की हार्वेस्टिंग करके दिखाऊंगा। इसमें जो पके पके अंगूर है वो आज मैं हार्वेस्ट करूंगा। तो सामने आप देख पा रहे होंगे काफ़ी अच्छे से अंगूर लगा है, काफ़ी ज़्यादा मेरे गार्डन में अंगूर लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। सामने आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा मेरे पास ये लगा हुआ है मेरे गार्डन में। यहाँ पे मैं आपको पहले पूरा दिखा दूँ। ये देखिए इस तरह से खूब अच्छे से लगा हुआ है, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। एकदम खाने में भी इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा है। ये देखिए पूरा एकदम ऊपर तक गया है। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए, ये देखिए काफ़ी अच्छे से लगे हुए अंगूर के गुच्छे। ये देखिए अंगूर का पौधा ये मेरा तीन साल का हो गया है। अब इसमें काफ़ी अच्छे से फ्रूटिंग होती है और खूब अच्छे से एकदम लाल हो जाता है, पक्की ये लाल कह रहा हूँ, काला हो जाता है, काला वाला ये। तो शुरू में तो ये कम फलता था, लेकिन अब जैसे जैसे इसका ये पौधा पुराना होते जा रहा है वैसे अब ये एकदम अच्छे से इसमें फ्रूटिंग होती है। ये देखिए ऊपर से कुछ इस तरह का दिखता है मेरा पौधा। ये देखिए यहाँ पे देखिए पूरा एकदम अच्छे से पूरा एकदम कवर कर लिए ये। ये देखिए यहाँ पे देखिए पूरा एकदम अच्छे से ये कवर कर लिया है, काफ़ी अच्छा देखने में लगता है। ये देखिए यहाँ पे भी है। तो चलिए आज मैं इसे हार्वेस्ट करता हूँ, हार्वेस्ट करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए काफ़ी अच्छा है। ये देखिए खाने में इसमें काफ़ी ज़्यादा रस रहता है अंदर। ये देखिए ये आप देख पा रहे होंगे काफ़ी अच्छा, मैं खा के देखूँ काफ़ी टेस्टी है खाने में। अंगूर का पौधा अगर आप लगाए होंगे तो इसको बराबर खाद देंगे। मैं तो इसमें गोबर वाली खाद दिया हूँ, उसी से इतनी अच्छी इसमें इतने अच्छे से फ्रूट आए हुए हैं। तो आप भी अगर लगाएं तो इसमें दे सकते हैं, खूब अच्छे से चलेगा। ये देखिए इतने सारे अंगूर मैं इससे हार्वेस्ट किया हूँ, एक टब भर के। ये देखिए काफ़ी अच्छे से ये अंगूर देखिए इसमें से मैं हार्वेस्ट किया हूँ। ये देखिए काफ़ी अच्छे यमी एकदम खाने में। आज मैं इसका जूस बनाऊंगा अंगूर का, तो पीने में काफ़ी अच्छा लगेगा। ये हरा वाला जो है ये भी एकदम तैयार हो गया। देखिए अब बस ये लाल होना बचा था, वरना ये देखिए इस तरह से हार्वेस्ट कर लिया हूँ और इसमें काफ़ी अच्छे से टेस्ट आ गया है। ये देखिए बस इसमें बीज एक रहता है, लेकिन खाने में काफ़ी टेस्टी है ये। अगर आप नहीं लगाएं अपने गार्डन में तो ज़रूर लगाएं। ये देखिए कितना अच्छा ये लग रहा है देखने में। तकरीबन ये एक किलो से ऊपर ही होगा ये, जितना मैं इसे तोड़ा हूँ। तो खाने में तो काफ़ी टेस्टी है।
यहाँ पे मैं आपको दिखाऊँ, ये देखिए ऊपर भी है। गर्मी इतनी ज़्यादा है कि अंगूर एकदम अच्छे से पक गए हैं, खाने में मज़ा आता है। मेरे गार्डन में जितने लोग आते हैं सारे लोग ये अंगूर ज़रूर खाते हैं। एकदम मेरे गेट के पास ही है ये, तो जितने लोग आते हैं एकदम अट्रैक्ट हो जाते हैं और एक दो अंगूर खाते ही हैं। जिसको खट्टा पसंद है वो कच्चा वाला खाता है, जिसे मीठा पसंद है वो जब पक जाता है तब तोड़ के खाता है, लेकिन खाते सारे लोग हैं। तो अगर आपको भी खाना है तो आ सकते हैं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा।